चनपत ओधम सिंग नगर के खटीमा के रहने वाले नटवर लाल को पुलिस ने गिरफतार किया है SSP मंचुनाथ टीसी ने मामले का खुलासा करते हो बताए कि आरोपी सरकारी नौकरी दिलाने के नाम पर ठगी कर लोगों से मूटी रकम बसूलता था उसके बाद लंबे समय तक टहलाता था बताए कि इस मामले में इंदरजीत सहानी को पहले ही गिरफतार कर चिल भेज चुकी है वह इस मामले का मासरमाइंड मनूज रावत और बॉबी रावत को पुलिस ने जाच के बाद गिरफतार कर नियालाय में पेश किया है जहां से कोट ने ठगी की आरुपी मनूज रावत को चिल भेज दिया है आपको बता दे कि आरुपी ने स्टे अप और पुलिस की जाच को गुमरहा करने का आरुप है लोगों के शुकायतों से बच्चुने के लिए पहले तो इसने शुकायत करताओं के खिलाव एक फर्ची मुकदमा दर्चोय करवा दिया था रुद रपोर्ट से मुकेश मंडल की रिपोर्ट अजय सानी प्रमुक अभ्यूक्त माना गया था उन्वेस्टिकेशन में यह जानकारी में आया कि केवल अजय सानी अकेला नहीं था तो उसकी एक और दूसरा साती है उसका नाम में कई दस लोगों ने कुल मिला के पैसा दिया ता मनोज रावत को क्याश मनोज रावत उर्फ बॉबी खटीमा के रहने वाले को तो उसको आज गिरफतारी कराम ने गिरफतारी करके जहेल बेज रहें और उसकी ही कबजे में तीन विभिन नियुकती प्रमान पत्र अलग-अलग डेटों का अलग-अलग विभागों का